हेलो बच्चों, वेलकम बैक। सो आज हम लोग अपना अगला यूनिट शुरू कर रहे हैं और अगला यूनिट जो हमारे पास है that is the electromagnetic theory, that is the electromagnetic theory. सबसे पहले जो आपका सिलेबस है उसको देखें तो सिलेबस की शुरुआत में हमारे पास दो टॉपिक हैं, एक तो स्टोक लॉ है और दूसरा गॉस लॉ है। और ये दोनों ही जो लॉ हैं ये बेसिकली vector calculus, जो कि एक मैथमेटिक्स की ब्रांच है या फिजिक्स की ब्रांच है, उसके दो इम्पॉर्टेंट थ्योरम्स हैं। थोड़ा सा ये अजीब सा है कि यहाँ पर आप जब सिलेबस देखते हो तो उसमें सीधे vector calculus के इन दो थ्योरम को यूज करते हैं, देन आगे बढ़ जाते हैं। हालांकि हो सकता है उसका एक हिस्सा मैथमेटिकल इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स में हो, वहाँ पर आपको पढ़ना हो, लेकिन इतना तो आप ध्यान रखिएगा हमेशा कि जो vector calculus है ये एक इंजीनियरिंग पर्सपेक्टिव से एक बहुत इम्पॉर्टेंट सेक्शन है, बहुत ही इम्पॉर्टेंट सेक्शन है। जितना अच्छा आपका इस पर कमांड होगा, ख़ासतौर पे जो फ्लूइड मैकेनिक्स पढ़ेंगे, मैकेनिकल इंजीनियरिंग वगैरह पढ़ेंगे, और जो कम्युनिकेशन पढ़ेंगे, जो electromagnetic field theory अपने आप में एक पूरी पेपर के फॉर्म में पढ़ेंगे, उनके लिए इसकी समझ बहुत ज़रूरी है। फिजिक्स में अलावा इसके भी बहुत सारी जगहें हैं जहां आपको कंजर्वेशन लॉज के साथ आप डील करोगे, आप डिफरेंट टाइप के वेक्टर क्वांटिटीज़ के साथ डील करोगे, अलग-अलग पास अलग-अलग पोर्शन में है, अलग-अलग तरह के पेपर जब आप पढ़ेंगे तो आपको इस तरह के, इस तरह के मैथमेटिक्स की ज़रूरत पड़ती रहेगी। सो जितना अच्छा आप इस मैथमेटिक्स को समझोगे उतनी अच्छी तरह से आप electromagnetic theory और ख़ास तौर पे फ्लूइड मैकेनिक्स, फ्लूइड के बारे में आप इन डेप्थ नॉलेज आप वहाँ पे निकाल पाओगे। सिर्फ इस तरह से नहीं कि हमने कुछ डेफिनेशंस पढ़ ली और उन डेफिनेशंस को हमने दो बार चार बार लिख के देख लिया और फिर उसका एक फार्मूला याद कर लिया, ऐसे नहीं होता है। बेसिकली क्या होता है, हर फार्मूले, हर कॉन्सेप्ट का एक प्रोफाउंडनेस होती है, उसकी एक अपनी एक डेप्थ होती है, उसकी एक रीजनिंग होती है, उस इक्वेशन का अपना एक स्टेटमेंट होता है, वो कुछ कह रही होती है इक्वेशन, कोई इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम को वो सॉल्व कर रही होती है। तो हमको इस तरह समझना है, इस तरह समझेंगे तभी आप एक सब्जेक्ट की बेटर नॉलेज बना पाओगे। ओके, आते हैं अपने पुराने टॉपिक पर, electromagnetic theory. अगर हम सीधे तौर पे कहें what what is electromagnetic theory, तो मैक्सवेल की एक मैक्सवेल ने इस थ्योरी को डेवलप किया, जेम्स क्लार्क मैक्सवेल, और ये एक उनका बहुत बड़ा सिग्निफिकेंट काम था। और बहुत फील्ड में उन्होंने काम किया है, थर्मल फिजिक्स में भी काम किया है उन्होंने, मैथमेटिक्स में भी काम किया है, लेकिन उन सब का जो एक जो सबसे ज़्यादा असरदार उनका इम्पैक्ट था वो electromagnetic theory के फॉर्म में था। अगर बहुत ही डीप में जाए बगैर अभी शुरुआती तौर पर आपसे कहें कि what is electromagnetic, what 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 is किस तरह के फोर्स को आप इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स कहते हो। तो यहाँ पे आप ये समझिए <clears throat> कि एक ऐसा समय था हम इंसानों की नॉलेज में जब हमें लगता था कि इलेक्ट्रिक फोर्स अलग होते हैं, मैग्नेटिक फोर्स अलग होते हैं। जैसे आज की डेट में अगर हम कुछ फोर्सेस के बारे में बात करें तो आप ग्रेविटेशनल फोर्स जानते हो, आप इलेक्ट्रिक फोर्स जानते हो, आप मैग्नेटिक फोर्स जानते हो, न्यूक्लियर फोर्स जानते हो। इवन एक फोर्स होता है जो अल्फ़ा बीटा पार्टिकल को एमिशन के लिए जिम्मेदार होता है, उसको वीक फोर्स कहते हैं। तो इस तरह से कुछ फोर्सेस हैं इस यूनिवर्स में, जिन फोर्सेस के तहत एटम है, न्यूक्लियस है, डिफरेंट टाइप के डीके प्रोसेसेस हैं, बड़े बड़े प्लैनेट के बीच में अट्रैक्शन है, ये सब चीज़ें आप देख रहे होते हैं। तो इसी तरह से एक समय ऐसा था जब माना जाता था कि इलेक्ट्रिक फोर्स एक अलग तरह के फोर्स है, मैग्नेटिक फोर्स एक अलग तरह के फोर्स है, ये दो सेपरेट ब्रांचेस थी। तो जैसे कूलम का लॉ आपने पढ़ा, ओम वगैरह के लॉ को पढ़ रहे हो आप, इधर एम्पियर लॉ पढ़ रहे हो, मैग्नेटिज्म पढ़ रहे हो, तो ये दो अलग अलग ब्रांचेस थी। मैक्सवेल ने क्या किया, मैक्सवेल ने कहा कि एक फोर्स होता है। उन्होंने अपनी इस थ्योरी से कहा कि एक फोर्स होता है जिसको हम कहते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स। उन्होंने एक फोर्स की बात बताई इस थ्योरी के हिसाब से कि एक फोर्स होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स। इसी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स का एक हिस्सा होता है जिसको कि हम इलेक्ट्रिक फोर्स कहते हैं और एक हिस्सा होता है जिसको कि हम मैग्नेटिक फोर्स कहते हैं। तो इस तरह से मैक्सवेल ने क्या किया, उन्होंने दिखा दिया अपनी इस थ्योरी से कि इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक दो डिफरेंट टाइप के फोर्सेस नहीं हैं, ये दो, दो डिफरेंट सेपरेट ब्रांचेस नहीं हैं, एक ही फोर्स है, उसके दो पहलू हैं। This is a kind of unification. तो जो मैक्सवेल से पहले ये दो तरह के बल लोग मानते थे, मैक्सवेल ने सबको कन्विंस कर दिया मैथमेटिकली कि नहीं, बल एक ही होता है जिसको हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स कहते हैं, उसका एक पहलू है इलेक्ट्रिक, एक पहलू है मैग्नेटिक। इसीलिए इस वर्ड को देखो जरा हाइब्रिड किस्म का वर्ड है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स। electromagnetic theory इसी तरह के इसके बनने के, इस कॉन्सेप्ट के डेवलप होने को हमें बताती है। हालांकि इस <clears throat> थ्योरी को डेवलप करने के दौरान मैक्सवेल ने कूलम लॉ का इस्तेमाल किया, फैराडे लॉ का इस्तेमाल किया, एम्पियर लॉ का इस्तेमाल किया, ऐसे ही कुछ और vector calculus को इंक्लूड करते हुए कुछ और बेहतरीन से कॉन्सेप्ट को उन्होंने मिक्स किया, मैथमेटिकली उनको आपस में एक तरह से बहुत ही टैक्टफुली मिक्स करके उन्होंने इस थ्योरी को प्रपोज किया था। और इस थ्योरी को समझने के लिए हमारे लिए बहुत ज़रूरी है कि हम vector calculus को समझते रहें, क्योंकि हर सिंबल का, हर स्टेप का, हर डॉट प्रोडक्ट का, हर क्रॉस प्रोडक्ट का अपना एक फिजिकल मतलब होता है। वो हर दौरान किसी फिनोमिना के किसी एक स्टेप को दिखा रहा होता है। तो आपके लिए mathematics is kind of story हो जाती है, पूरा डेरिवेशन एक तरह का स्टेटमेंट, एक तरह की कविता जैसी हो जाती है जब आप हर स्टेप के मतलब समझते हो। जैसे आप कोई बहुत अच्छी गीत पढ़ रहे हो, बहुत अच्छा कोई कविता पढ़ रहे होते हो, तो हर लाइन, पूरी कविता भी अपने आप में एक संदेश या जो भी देता हो, पर हर लाइन पर आप एक वाह वाह करते हो, हर लाइन की को आप अप्रिशिएट करते हो। Derivation is Like that kind of poem. आप हर, अगर समझ रहे हो तो आप हर स्टेप को आप अप्रिशिएट करोगे और उसकी इंसाइट को आप देखोगे। तो electromagnetic theory को समझने के लिए हमें vector calculus को समझना पड़ेगा। अच्छा, vector calculus को समझने के लिए हमें थोड़ा सा और समझना पड़ेगा। दो टर्म और आते हैं, एक होता है वेक्टर फील्ड और दूसरा होता है स्केलर फील्ड। दो तरह की फील्ड के बारे में बात करेंगे, वेक्टर फील्ड, स्केलर फील्ड। अब वेक्टर फील्ड के लिए बहुत सारे इलस्ट्रेशन हैं हमारे पास। ऐसे आप यहाँ पे भी कुछ देख सकते हो कि इमेजिन करो कि आप इस पूरे यूनिवर्स को, इस पूरे स्पेस को एक तरह के वेक्टर से भरा हुआ मानो। मतलब इसको आप कैसे कह सकते हो, जैसे कि आप लोगों ने ओके अल्टीमेटली आने वाले समय में हम जो इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड की बात करेंगे तो आप लोगों ने ट्वेल्थ में पढ़ा है कि इलेक्ट्रिक फील्ड को हम कुछ लाइन से रिप्रेजेंट करते हैं। स्ट्रेंथ ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड को रिप्रेजेंट करने के लिए कुछ इलेक्ट्रिक लाइन फोर्स की या मैग्नेटिक लाइंस के से सहायता से हम यूज करते हैं। और अब कहते हैं कि यूनिवर्स में हर तरफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड भरी पड़ी है, हर तरफ इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड है। तो उस इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक फील्ड को हम इस स्पेस में बहुत सारे वेक्टर्स के फॉर्म में दिखा सकते हैं। सारे वेक्टर एक तरफ हैं या वेक्टर आपस में घूम रहे हैं या वेक्टर एक किसी पर्टिकुलर पॉइंट पर फोकस हो रहे हैं या डाइवर्ज कर रहे हैं। तो इस तरह से हम जब इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड को समझाने की कोशिश करेंगे मैथमेटिकली, उनको एक, एक कंस्ट्रक्टिव तरीके से एक्सप्रेस करने की कोशिश करेंगे, तो हम वहाँ पर वेक्टर फील्ड और स्केलर फील्ड के कॉन्सेप्ट को आ, सोच रहे होंगे, उसके कॉन्सेप्ट को विजुलाइज कर रहे होंगे, तभी आप उस चीज़ को थोड़ा सा मैथमेटिकली अप्रिशिएट कर पाओगे। तो vector field is kind of of space है जिसमें बहुत सारे वेक्टर्स हैं जो कि एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में हैं या एक, एक सर्टेन काइंड ऑफ वो बिहेवियर शो कर रहे हैं। जैसा कि आप बहुत सारे इलस्ट्रेशन हैं इसके ऑनलाइन भी मौजूद हैं, उनमें आप इसको देख सकते हैं। स्केलर फील्ड क्या होता है? स्केलर फील्ड इज समथिंग, जैसे कोई स्केलर क्वांटिटी, स्केलर क्वांटिटी मतलब इसमें दिशा ना हो, जैसे कि आपका टेम्परेचर हो गया, टेम्परेचर एक बहुत ही कॉमन सा एग्जाम्पल है जिसको हम सोच सकते हैं, या हाइट ऑफ माउंटेन हम कह सकते हैं। तो उसके, उसके साथ हम देख सकते हैं स्केलर फील्ड को, उसके साथ समझ सकते हैं। अभी आगे बढ़ेंगे तो हम उस सेक्शन को कंप्लीट करेंगे। तो हम जब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड पढ़ रहे होते हैं तो हमें vector calculus की समझ होनी चाहिए। vector calculus जो होता है वो दो तरह के फील्ड के साथ जुड़ा होता है, एक होती है वेक्टर फील्ड, एक होती है स्केलर फील्ड। अच्छा, फील्ड में हम कुछ फंक्शन डिफाइन करते हैं। जैसे हमने कहा एक वेक्टर है जो कि आ, किसी नॉर्थ डायरेक्शन में मूव कर रहा है। सपोज एक कार है जो कि वेलोसिटी से जा रही है तो उसकी डायरेक्शन जो है वो नॉर्थ डायरेक्शन में है। तो हम उसके लिए कुछ वेरिएबल्स जोड़ सकते हैं कि ये कार एक्स के साथ लगातार बढ़ती जा रही है, वाई डायरेक्शन में लगातार बढ़ती जा रही है, एक्स वाई प्लेन बढ़ती जा रही है। तो हम चाहे वेक्टर फील्ड हो चाहे स्केलर फील्ड हो, हम वहाँ पर कुछ फंक्शन डिफाइन करें। खासतौर पर वेक्टर फील्ड के लिए हम एक फंक्शन डिफाइन कर सकते हैं जो कि एक्स वाई जेड पर डिपेंडेंट हो सकता है। अब ये फंक्शन वेलोसिटी हो सकता है, ये फंक्शन और भी इस तरह से एक्सेलरेशन या और भी इस तरह कुछ हो सकता है। तो आपके पास एक वेक्टर फील्ड है, वेक्टर फील्ड में आपके पास एक फंक्शन है।
Now what you, आपका इंटरेस्ट किसमें है? आपका इंटरेस्ट ये है कि ये फंक्शन किस तरह से x के साथ बदल रहा है, ये फंक्शन किस तरह से y के साथ बदल रहा है, किस तरह से z के साथ बदल रहा है। तो आपको इसके बदलाव देखने हैं। अच्छा, चेंज को देखने के लिए हमारे पास डेरिवेटिव कॉन्सेप्ट है। जैसे अगर हमने कहा y is function of x, एक हम यहाँ पे कह रहे हैं y is function of x, तो इसका मतलब है कि आप y के बदलाव को x के साथ देख सकते हो। आप x बदलते जाओ, y कैसा बदल रहा है देख सकते हो। तो इसको हम इस तरह से डेरिवेटिव के फॉर्म में दिखाते हैं। लेकिन अगर y जो है वो x और z दो वेरिएबल का फंक्शन है, तो इसका मतलब है कि आप y का बदलाव देखोगे x के साथ में, लेकिन उस समय आप z constant करोगे, फिर आप y का बदलाव देखोगे z के रिस्पेक्ट में, और तब आप x को कांस्टेंट करके मानोगे। तो यहाँ पर ये जो कॉन्सेप्ट है, ये जो सिंबल है, इसे पार्शियल डिफरेंशिएशन कहते हैं। ये पार्शियल सिंबल है, partial partial del x, partial partial z. बोलने का तरीका ऐसा होता है, partial partial x of y, partial partial z of y, यानी कि आप del y by del x, del y by del z निकाल रहे हो जब z भी कांस्टेंट है और जब x constant है। फॉर एग्जाम्पल फॉर एग्जाम्पल <clears throat> जैसे इसको ऐसे समझ लो नॉर्मल लाइफ में, जैसे आ, स्वेटर, आपको स्वेटर खरीदना है, जाड़े की शुरुआत हो रही है, आपको स्वेटर खरीदना है। अब हम आपसे पूछ रहे हैं कि स्वेटर के जो दाम हैं वो किन किन पैरा किन किन फैक्टर्स पर डिपेंड करते हैं। जैसे आप मान लीजिए शहर में हैं, तो इसी शहर के अंदर आप एक एक क्वालिटी का स्वेटर खरीदिए। आप एक ही क्वालिटी का स्वेटर खरीदोगे, आपने यहाँ खरीदा, आपने किसी पॉपुलर मार्केट से खरीदा, आपने किसी पॉपुलर मॉल से खरीदा, तो इसी मौसम में आप शहर के अंदर तीन जगहों पर, कोई महंगा इलाका है, कोई सस्ता इलाका है, कोई इस तरह का है, तो आप उसी क्वालिटी का स्वेटर खरीदोगे तो आपको दाम में अंतर लगेगा। महंगे मॉल में खरीदोगे तो वहाँ डिफरेंट टाइप के चार्जेस और वो सब करके थोड़ा सा महंगा मिलेगा। एक नॉर्मल सी मार्केट पे खरीदोगे जो आम लोगों की पहुँच की है, वहाँ हो सकता है आपको सस्ता मिले। तो यानी कि स्वेटर के दाम शहर के अलग अलग लोकेशन पर डिपेंड कर रहे हैं। मौसम यही है। अगला आप क्या सोच सकते हो, आप स्वेटर खरीदो अलग अलग मौसम में, जैसे जाड़े की शुरुआत जब बहुत जाड़ा हो और जब जाड़ा ख़त्म हो रहा हो, एक ही दुकान पे जाओ तीन अलग अलग मौसम में, तो आप पाओगे कि जैसे जैसे मौसम बदलता रहता है, एंड सीजन सेल और बीच में जब बहुत ज़्यादा उसकी डिमांड है तब उसके प्राइस, और जब सीज़न शुरू हो रहा है तब उसके प्राइस, तो एक ही दुकान पे इनके प्राइस में भी अंतर दिखाई पड़ेगा। तो यहाँ पर आपने देखा कि स्वेटर के जो दाम हैं वो दो पैरामीटर पे डिपेंड कर रहे हैं, एक सीज़न जिस सीज़न में ले रहे हो, दूसरा किस लोकेशन से ले रहे हो। तो आप इसकी स्टडी कैसे करते हो? आप सीजन फिक्स रखते हो, जाड़े की शुरुआत तीन अलग अलग दुकानों पर, यानी आपने सीजन को फिक्स रखा, क्या वेरी किया, दुकानों को।
दूसरा, आप एक स्टडी ऐसे कर सकते हो कि आप दुकान फिक्स कर दो, एक ही दुकान पे जाओ, जो भी चूज करो और अलग-अलग सीजन में जाओ। तो यहाँ आपने दुकान को फिक्स कर दिया, सीजन चेंज किया। तो इस तरह से हम स्टडी कर सकते हैं। अब आप सोचो, आप इस सीजन में एक दुकान पे गए, अगले सीजन में दूसरी दुकान पे गए, तो आप कोई भी कंक्लूजन नहीं निकाल पाओगे, आप कोई भी एक कंक्लूसिव रिमार्क पे नहीं पहुंचोगे कि हमारी स्टडी का आखिर में रिजल्ट क्या आया। तो आपने यहाँ पर क्या किया, अगर आप टोटल चेंज देखना चाहते हो y का, तो आप पहले क्या करो, <clears throat> आप y के साथ y का वेरिएशन देखो x के साथ, जबकि z को कांस्टेंट करो, और फिर इसको जोड़ देना है आपको y का वेरिएशन z के साथ जब आप x को कांस्टेंट कर रहे हो। यहाँ बहुत ज़्यादा मैथमेटिकली करेक्ट नहीं लिख रहे हैं हम, आप जिस आइडिया की बात कर रहे हैं, तो आपने इन दोनों के रिजल्ट को मिला करके आप बदलाव के ट्रेंड को, बदलाव के फंक्शन के कैसे वेरिएशन होता है उसको देख सकते हो। तो इस तरह से हम कुछ पार्शियल सा डेरिवेटिव लेते हैं और इस तरह से पार्शियल डेरिवेटिव से हम उस फंक्शन के बदलाव को देख सकते हैं। अब चूंकि वेक्टर फील्ड है तो वेक्टर फील्ड पे भी हमें वेरी कर रहा है एक्स वाई जेड के साथ, तो हमें यहाँ पर भी कुछ पार्शियल डेरिवेटिव लेने पड़ेंगे। अब जब हम देखते हैं कि हम कोई वेक्टर डिफाइन करते हैं सपोज are, तो हम कुछ यूनिट वेक्टर्स यूज करते हैं, x i cap, y z cap, z k cap. तो अब ऐसे स्थिति में इन वेक्टर की स्टडी करने के लिए आप जब इसका पार्शियल डेरिवेटिव लोगे तो हम यहाँ पर एक ऑपरेटर यूज करते हैं। ऑपरेटर का मतलब होता है एक ऐसा मैथमेटिकल फंक्शन, एक ऐसा मैथमेटिकल इंस्ट्रक्शन जिसको हम किसी फंक्शन पे अप्लाई कर सकते हैं, और उस फंक्शन पे अप्लाई करेंगे तो वो फंक्शन उसी के हिसाब से हमें कुछ रिजल्ट देगा। तो हम इस तरह का एक ऑपरेटर डिफाइन करते हैं। इसको हम उल्टा डेल्टा है, जो ग्रीक डेल्टा होता है, ट्रायंगल ऐसा बनाते हुए डेल्टा होता है, ये रिवर्स डेल्टा है और इसका एक दूसरा नाम नेबुला है, तो नेबुला है या डेल ऑपरेटर है इसको कहते हैं। और इसे कैसे डिफाइन करते हैं, partial partial x i cap, partial partial y j cap, partial partial z k cap. तो हमने इस तरह का एक ऑपरेटर डिफाइन कर लिया और इस ऑपरेटर में आप देखो पहला टर्म दिखा रहा है कि x के साथ वेरिएशन लेना है i direction में, x की जो i cap है। दूसरा है y के साथ वेरिएशन लेना है z direction में, तीसरा है z के साथ वेरिएशन लेना है k cap यानी कि k direction में। तो ये हमारा एक ऑपरेटर है। सपोज आपके पास एक फंक्शन है, फंक्शन है कुछ इस तरह से, एक्स स्क्वायर आई कैप और y square j cap. Suppose इस तरह का एक आपने कोई वेक्टर ले रखा है और आप इस वेक्टर के ऊपर ये ऑपरेटर लगाना चाहते हो। तो जब आपके पास एक वेक्टर है ये ऑपरेटर और इसको अप्लाई करना चाहते हो ए के ऊपर, तो यहाँ पर हम क्या लेंगे, हमारे सामने सवाल आएगा, क्योंकि जब भी हम दो वेक्टर्स को एक दूसरे के साथ जोड़ते हैं तो हमें डिफाइन करना पड़ता है कि इनको डेल डॉट के साथ जोड़ना है या क्रॉस के साथ जोड़ना है। देखो दो वेक्टर्स ऐसे नहीं, दो वेक्टरों का रिश्ता इतना सीधा सा नहीं होता है, क्योंकि हो सकता है कि ये दो वेक्टर आपस में मिलें और आपका रिजल्ट स्केलर हो जाए। देयर इज क्वाइट पॉसिबिलिटी कि आपके ये दो वेक्टर आपस में मिलें और मिलने के बाद इसका जो रिजल्ट है वो वेक्टर न रहे, स्केलर हो जाए, यानी उसमें डायरेक्शन गायब हो जाए। अगर ऐसा हो रहा है तो यानी कि इसके बीच में डॉट आपको यूज करना पड़ेगा। और अगर आप <clears throat> इस तरह से क्रॉस यूज कर रहे हो दो वेक्टर के बीच में तो आपका रिजल्ट भी वेक्टर होगा। तो इसका मतलब है अगर आप वेक्टर फील्ड की स्टडी कर रहे हो, वेक्टर फील्ड की स्टडी कर रहे हो तो वेक्टर फील्ड में आप कोई वेक्टर क्वांटिटी डिफाइन करोगे, उस वेक्टर क्वांटिटी की जानकारी हासिल करने के लिए जब आप उसके ऊपर ऑपरेटर अप्लाई करोगे तो हमारे पास दो तरीके हो सकते हैं, या तो हम डॉट प्रोडक्ट के साथ ऑपरेटर अप्लाई करें या क्रॉस प्रोडक्ट के साथ ऑपरेटर अप्लाई करें। अगर क्रॉस प्रोडक्ट के साथ है तो इस तरह के बिहेवियर को curl ऑफ ए कहा जाएगा, और अगर आप <coughs> अगर आप डॉट के साथ ले रहे हो तो इसको डीव या divergence ऑफ ए कहा जाएगा। तो ये दो तरह की टर्मिनोलॉजी हम यहाँ से देखते हैं। कब? जब हम डेल ऑपरेटर को किसी वेक्टर के ऊपर ऑपरेट करते हैं तो उसमें हमें डिफाइन करना पड़ता है कि हम डॉट प्रोडक्ट लेना चाह रहे हैं या हम क्रॉस प्रोडक्ट लेना चाह रहे हैं। अगर क्रॉस ले रहे हैं तो आप curl की बात कर रहे हो, डॉट प्रोडक्ट ले रहे हो तो आप स्केलर की बात कर रहे हो। अगर <clears throat> आपके पास स्केलर फील्ड है, सपोज स्केलर फील्ड कैसे है, ये ऐसे है, x square plus y square. देखो हमने यहाँ पे क्या किया, इसको मान लो फाई है, यहाँ हमने आई कैप जे कैप नहीं डिफाइन किया क्योंकि ये एक नंबर है, एक, एक स्केलर क्वांटिटी, इसमें डायरेक्शन नहीं डिफाइन होती है। तो ऐसे स्थिति में क्या होगा, आपके पास एक वेक्टर है, आपके पास एक स्केलर है, कोई बात नहीं, स्केलर एक नंबर जैसा है, मल्टीप्लाई कर दिया। इस चीज़ को हम नाम देते हैं ग्रेड या gradient. तो तीन तरह के हम ऑपरेशंस की बात करने वाले हैं और ये ऑपरेशन इस बात पे डिपेंड कर रहे हैं कि आप ये जो ऑपरेटर ले रहे हो ये किस पे अप्लाई कर रहे हो। वेक्टर फील्ड पे अप्लाई कर रहे हो तो दो केस आते हैं, एक केस divergence कहलाता है, एक केस curl कहलाता है। अगर स्केलर फील्ड के ऊपर आप ये ऑपरेटर अप्लाई कर रहे हो तो सिर्फ एक ही यहाँ पर पॉसिबिलिटी होती है, इसे हम ग्रेड कहते हैं। तो gradient, divergence, curl, ये तीन ऐसी टर्म्स हैं जिनकी समझ आपको प्राइमरली लेवल पर डेवलप करनी है। If you really want to get some idea about the vector calculus, about the field theory. और <clears throat> electromagnetic theory को एक और चीज़ कहा जा सकता है, कहा जाता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड थ्योरी, और ये सबसे शुरुआती फील्ड थ्योरी में थी और बाद में फिजिक्स में तो इस फील्ड थ्योरी से फिर आगे एक्सटेंड होता गया क्वांटम फील्ड थ्योरी और बहुत तरह की फील्ड थ्योरी हुई जिसमें बहुत सारी चीज़ें हमारे सामने आई और अल्टीमेटली बहुत सारे इस पर अवार्ड, बहुत सारे नए नए कॉन्सेप्ट्स डेवलप होने शुरू हो गए।
ओके, तो ये चीज़ है हमारे पास। <clears throat> चलिए आगे हम बढ़ते हैं, थोड़ा थोड़ा इन सब का आइडिया लेते हुए कि what do you mean by grade, what is the physical meaning of grade, what is the physical intuition behind the divergence, what is the physical intuition behind the curl. ये सब थोड़ा थोड़ा अगर हम कवर करते जाएं, देन अगला स्टेप हमारा होगा उन दो थ्योरम तक पहुंचना जो कि आपके, अ, सिलेबस का पहला शुरुआती टॉपिक है, यानी stokes theorem और गॉस divergence थ्योरम। <clears throat> ओके, सबसे पहले हम ग्रेड की बात करें। देखो ये चूंकि एक मैथमेटिकल इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स की या vector calculus की क्लास नहीं है, सो हम, अ, किसी भी लिहाज से बहुत ज़्यादा इसके अंदर नहीं उतर रहे हैं। हम सिर्फ उतना ही समझने की कोशिश करेंगे जिससे हम अभी इस लेवल पर अपनी चीज़ों को आगे समझ पाएँ, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी को, जो आपका यूनिट नंबर टू है। आने वाले समय में अगर कभी मौका मिला इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स को, अम, एक्सप्लोर करने का, तो इसमें हम और अच्छे से एक्सप्लोर करेंगे, या कभी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड थ्योरी को एक्सप्लोर करने का मौका मिला तो उसको और अच्छे से एक्सप्लोर करेंगे। तो अभी हम लोग बहुत ही अपने आप को, अ, you can say narrow minded होकर के, narrow minded is not a correct word, very focus होकर के हम सिर्फ उन चीज़ों को पढ़ रहे हैं, उतनी चीज़ें जितनी हमें इस थ्योरी को समझने के लिए ज़रूरत पड़ने वाली है। जैसे आप समझो बच्चों, जैसे आपको ग्रेड के बारे में समझना है तो ग्रेड, gradient या ग्रेड जो होता है वो एक तरह से डेरिवेटिव को ही कहने का एक थोड़ा सा ज़्यादा, अम, सोफिस्टिकेटेड तरीका है। आप कह रहे हो कि okay let us consider the derivative of a function, तो हम जब वो तीन डायमेंशन में करेंगे कि हम एक्स के साथ भी, हम वाई के साथ भी, हम जेड के साथ भी, मोस्ट जनरल केस में, तो हम उसे हम gradient जैसा कुछ कह रहे होते हैं। इसका एक बहुत अच्छा सा एग्जाम्पल हम समझ सकते हैं अगर हम समझना चाहें किसी, अ, एक पहाड़ की ऊंचाई की एग्जाम्पल को लेकर के। जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हो, अ, एक, एक, एक डाय-, एक टर्म होता है टोपोग्राफिकल मैपिंग या टोपोग्राफिकल कंटूरिंग एक टर्म होता है। ये बेसिकली क्या टर्म है, <clears throat> इसमें क्या होता है, जैसे आपके पास पहाड़ है तो एक पहाड़ जो है वो बिल्कुल सीधे तरीके से तो बना नहीं है, उबड़ खाबड़ सा है, उसकी जो स्लोप है वो थोड़ा सा उबड़ खाबड़ से होते हुए ऊपर बन रहा है। तो उसकी जो ऊंचाई है उसको हम कैसे दिखाना चाहते हैं कि उसकी ऊंचाई कैसे कैसे समय के कैसे कैसे बढ़ती जा रही है। तो हम जैसा कि आप डायग्राम में देख रहे हो तो यहाँ पे जो ऊंचाई है उसके लिए कुछ लाइंस बनी हुई हैं कि जैसे ये पाँच सौ मीटर है, ये हज़ार मीटर है, ये दस हज़ार, ये दो हज़ार मीटर, तीन हज़ार मीटर की ये लाइनें हैं। तो ये लाइन क्या दिखा रही है कि दो हज़ार मीटर पर आपने एक, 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 एक कंटूर बना लिया, एक पाथ बना लिया, फिर तीन हज़ार मीटर पर एक पाथ बना लिया। तो थ्री पहाड़ी थ्री डायमेंशन में होती है, उस पर हमने कंटूरिंग कर दी। उस कंटूरिंग को जब हम टू डायमेंशन के पेपर पर लिखेंगे, मैप पे जब बनाएंगे, तो उस मैप में आपको दिखाया जाएगा कि एक वाला हिस्सा है, एक बाहरी सर्किल है जो दो सौ मीटर का है, अंदरूनी सर्किल छः सौ मीटर का है, उसके अंदर का जो कंटूर है वो हज़ार मीटर का है, इस तरह से। तो जैसे अगर हम इसको थोड़ा सा ड्रॉ करना चाहें तो आपके पास ये पहाड़ है, इस पहाड़ पे ये एक लाइन खींच दी जो कि मान लो ज़मीन से 200 मीटर की ऊंचाई पर है। फिर ये एक लाइन हमने यहाँ पे ड्रॉ कर ली जो 400 मीटर की ऊंचाई पर है। ये लाइन ड्रॉ कर ली जो कुछ 800 मीटर है। फिर ये लाइन है 1000 मीटर है, ये लाइन है 1200 मीटर, इस तरह से। तो हमारे लिए ये जो पहाड़ की ऊंचाई है उस पर हमने कुछ इस तरह से कंटूर बना लिए। तो जैसे आप इस कंटूर से इस कंटूर जाओगे तो आप 200 मीटर की दूरी को तय कर रहे हो। लेकिन इसी चीज़ को अगर हमें मैप पे बनाना है, ये पहाड़ी जो है, इस पहाड़ी की जानकारी हम मैप पे रखना चाहेंगे तो हम यहाँ पर एक इस तरह कंटूर बनाएंगे जो कि 1200 मीटर का है। उसके बाद इस तरह कंटूर बनाएंगे जो कि 1000 मीटर को दिखा रहा है। फिर इस तरह का कंटूर <clears throat> बनाएंगे जो 400 मीटर का है। फिर इस तरह का कंटूर बनाएंगे जो 200 मीटर का है। जरूरी नहीं कि सर्किल हो, क्योंकि पहाड़ी बिल्कुल गोल थोड़ी होगी, वो तो जैसे भी है उस तरह से। तो <clears throat> अगर हम कहें कि हम पहाड़ पे चढ़ते जा रहे हैं 200 से 400 मीटर की ऊंचाई पर, इसका मतलब है कि हम ये 200 मीटर वाले कंटूर से 400 मीटर वाले कंटूर की तरफ जा रहे हैं। फिर हमने कहा हम यहाँ पहुँच के और ऊपर चढ़ रहे हैं, इसका मतलब है हम 400 से 800 मीटर वाले कंटूर की तरफ बढ़ रहे हैं। तो अगर हम एक एरो यहाँ पर दिखाना शुरू कर दें इस कंटूर पर, तो हम इस पहाड़ पर एक्चुअल में थ्री डायमेंशनली जो मूव कर रहे हैं उसको हम इस ग्राफ पर मूव कर सकते हैं। आप ज़रा समझो यहाँ पर, यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर हाइट जो है वो एक वेरिएबल है, यह हाइट है। अब height is a kind of scalar quantity. ऐसा तो कोई कहता नहीं कि एक व्यक्ति छः फुट लंबा है उत्तर दिशा में, या ये बिल्डिंग बीस फुट की है साउथ डायरेक्शन में। जनरली हाइट है एक, एक, एक पैरामीटर की तरह से हम यूज करते हैं, एक क्वांटिटी के रूप में। छः फुट का इंसान है, आठ फुट का, आठ फुट की डंडा है या बिल्डिंग है, कमरा है, ऊंचाई, इस तरह से हम लोग यूज करते हैं। तो height is a kind of scalar term. और ये स्केलर टर्म को अब हम ये दिखा रहे हैं कि हम 400 मीटर से 600 मीटर, 800 मीटर की तरफ जा रहे हैं, यानी अब आपको दिशा दिखानी है। इसको ऐसे समझ लो, जैसे ये पहाड़ है, इस पहाड़ पर चढ़ने के कई रास्ते हो सकते हैं, एक कई रास्ते हो सकते हैं। तो अब हमें एक ऐसा बेहतर रास्ता बताना है, एक ऐसा ऑप्टिमम रास्ता बताना है जिस रास्ते से मान लो कि हम जल्दी से चढ़ जाएं। हमारी हमारी चॉइस है कि हम किस रास्ते को फॉलो करें कि हम तेज़ी से पहुंच जाएं, तो वो हमारा ऑप्टिमम पाथ होगा। अब वो ऑप्टिमम पाथ जो होगा उसमें आपको एक दिशा बतानी पड़ेगी। भाई कहेगा ना कि पहाड़ है, इस कई रास्ते हैं, तो जो आपका गाइड होगा कहेगा ना इस रास्ते से जाओ। जो इस रास्ते से जाओ की तरफ हाथ उठाएगा, यानी कि वो आपको क्या बता रहा है, उस हाइट पर एक दिशा दिखा रहा है। यानी अब आपको एक डायरेक्शन बतानी पड़ेगी। कोई आपको डायरेक्शन बताए इस पहाड़ पर ऐसे जाना, फिर ऐसे मुड़ना, फिर ऐसे जाना, यानी अब आपके लिए दिशा ज़रूरी है। अब आपके लिए हाइट तो चढ़ ही रहे हो, 200 से 400 तो चढ़ोगे ही, 400 से तो 800 चढ़ोगे ही, लेकिन किस रास्ते से, किस दिशा में हम जाएं कि हमारा चढ़ना थोड़ा सा कंफर्टेबल रहे।
विच मीन्स दैट अब आपको इस हाइट पर एक दिशा चाहिए, यानी वेक्टर का मामला हो गया। हाइट अपने आप में स्केलर है, बट आप जब उस हाइट पे चढ़ रहे हो then you need a direction. तो <clears throat> मान लो हाइट एक आपका फंक्शन है, तो जब आप उसका ग्रेड ले लोगे, जब आप उसका ग्रेड ले लोगे यानी उसके ऊपर डेल ऑपरेट करोगे, तो इसे हम कहेंगे ग्रेड ऑफ एच। और ये जो ग्रेड ऑफ एच क्या होगा, ये कैसी क्वांटिटी होगी, ये एक वेक्टर क्वांटिटी होगी। और ये वेक्टर क्वांटिटी क्या दिखाएगी, ये एक तरह से उस पाथ को दिखाएगी, उस सबसे अच्छे पाथ को दिखाएगी जिस तरफ से आपको चढ़ना सबसे सही होना चाहिए। तो इस तरह से हाइट जो कि अपने आप में एक स्केलर क्वांटिटी थी, उसको अगर आप वेक्टर के फॉर्म में कन्वर्ट करना चाह रहे हो because you want to know the very suitable direction जिससे कि आप इस रास्ते पे चढ़ सको, देन आपको इस तरह से उसका ग्रेड लेना पड़ेगा। तो grade is a kind of thing जो कि इस तरह से आपको एक डायरेक्शन शो करती है, एक स्लोप पर, एक स्लोप जैसा होता है बट आपको एक डायरेक्शन वहाँ पर दिख <clears throat> दिखने को मिलती है। तो और बहुत सारी जगहों पे होता है, जैसे हम किसी जगह पर, हम मान लीजिए कि सपोज़ यहाँ पर एक, एक जगह पर कोई हीटर जल रहा है और यहाँ पर गर्मी है और यहाँ कोई मधुमक्खी आती है, तो मधुमक्खी उड़ रही है, उसको ऐसे रास्ते से जाना है कि वो जल्द से जल्द उस गर्म इलाके में पहुँच जाए जहाँ हीटर की गर्मी ठीक ठाक सी है। तो वो जिस जगह पे है वहाँ से वो एक ग्रेड, उसको एक दिशा मिलेगी कि अब यहाँ टेम्परेचर कम है, यहाँ टेम्परेचर थोड़ा ज़्यादा, यहाँ ज़्यादा, यहाँ ज़्यादा, यहाँ ज़्यादा, और उस मधुमक्खी को यहाँ पहुँचना है। तो वो ऑटोमेटिकली एक ऐसा रास्ता फॉलो करेगी जहाँ से वो तेज़ी से टेम्परेचर के बदलाव को देखते हुए जल्द से जल्द इस रास्ते पहुँच जाना चाहेगी। वहाँ पर भी हम ग्रेड का इस्तेमाल करेंगे। तो ये एक, एक I am not sure but it is a kind of, ये सारे कुछ ऐसे एग्जाम्पल्स हैं जिसमें हम कुछ हद तक इस पर अपना इंट्यूशन डेवलप कर सकते हैं। Okay, this is a kind of knowledge जो कि हम यहाँ से मिलते हैं वेक्टर के साथ। अच्छा, divergence के बारे में ज़रा जल्दी से बात कर लेते हैं। divergence से मतलब ऐसे है जैसे कोई चीज़ है, कोई वेक्टर क्वांटिटी है जो कि बहुत तेज़ी से फैल रही है, जहाँ से सोर्स है वहाँ से वो डाइवर्ज हो रही है। जस्ट फॉर एग्जांपल, हम सीधे एग्जांपल लेते हैं electromagnetic theory का ही। जब हम कहते हैं कि अगर हमारे पास प्लस चार्ज है तो हम प्लस चार्ज से इस तरह से कहते हैं कुछ इलेक्ट्रिक लाइंस हैं जो बाहर की तरफ डाइवर्ज हो रही हैं, तो ये डाइवर्जिंग है, है ना। अगर आप सोचो यहाँ चार्ज जो है उसको आप दुगना कर दो, तो अगर चार्ज दुगना कर दोगे <clears throat> तो जो लाइनों का पर यूनिट एरिया पे जो कंसंट्रेशन था बढ़ जाएगा। तो मोर एंड मोर जो लाइंस हैं वो तेज़ी से बाहर निकल रही हैं, इस चीज़ को हम इसके divergence से शो करेंगे। तो अगर हम इस इन लाइनों को वेक्टर ई से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी है, तो हम ये दिखाएंगे कि ये बहुत तेज़ी से डाइवर्ज कर रहे हैं, तो इसका जो divergence होगा वो लार्ज होगा।
you know ऐसा पर्टिकुलर सोर्स से ऐसे बाहर की तरफ निकल रही हैं। तो ये आपका एक एग्जाम्पल हो गया है। तो आप जब भी divergence, अगर divergence लार्ज है इसका मतलब बहुत तेज़ी से वो वेक्टर फील्ड वहाँ से बाहर निकल रही। चार्ज का मैग्नीट्यूड कम कर दोगे, कम लाइनें होंगी, तो उस हिसाब से उसके divergence को भी हम मैग्नीट्यूड वाइज चेंज होता हुआ देखेंगे। याद रखो ये डेल डॉट ई लिया है तो ये लार्ज है तो एक नंबर होगा, यहाँ सिर्फ एक नंबर आएगा, क्योंकि आपने दो वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट लिया है तो you you will get just a number. अब ये नंबर ज़्यादा है इसका मतलब तेज़ी से लाइनें बाहर निकल रही हैं, ज़्यादा मात्रा में निकल रही हैं, सब कुछ उसका अच्छा खासा है। और अगर ये नंबर कम है तो इसका मतलब है वो जो बाहर <clears throat> निकलने का जो बिहेवियर है, चाहे तो वो स्ट्रेंथ वाइज ले लो या चाहे डेंसिटी वाइज ले लो, वो कमज़ोर पड़ रहा है। और अगर वो जीरो हो जाए, अगर कोई चीज़ आप देख रहे हो कि इलेक्ट्रिक फील्ड है उसका divergence जीरो है, इसका मतलब वहाँ कोई इलेक्ट्रिक लाइन बाहर नहीं निकल रही है। अब इलेक्ट्रिक लाइन बाहर नहीं निकल रही है, इसका मतलब ये भी हो सकता है कि वहाँ चार्ज ही ना हो तो कोई इलेक्ट्रिक लाइन ही नहीं, या इसका ये भी हो सकता है कि जैसे इलेक्ट्रिक लाइन्स हैं वो इस तरह से जा रही हैं, ये इलेक्ट्रिक लाइन है, सभी बराबर लंबाई की है, यानी कि ये पूरा हिस्सा सेम इलेक्ट्रिक फील्ड है। आपने इस हिस्से में देखा तो यहाँ पे कुछ भी नहीं बदल रहा है, जितना यहाँ था उतना यहाँ है उतना यहाँ, तो ये इसका divergence आपका जीरो होगा, कुछ भी है जो डाइवर्ज आउट नहीं हो रहा। इन चीज़ों को हम बहुत ही ब्रीफली अभी देख रहे हैं, हो सकता है थोड़ा सा रफली हम लोग यहाँ पर हो गए हों, बट अभी थोड़ा आगे जब जाएंगे अपने यूनिट में तो हम इन चीज़ों को थोड़ा सा एक्सप्लेन करेंगे, जब गॉस लॉ वगैरह को कुछ डिटेल में पढ़ने की कोशिश करेंगे। तो डाइवर्जिंग को हम ऐसे शो करेंगे। curl का जो बिहेवियर है उसको समझने के लिए आप सोचो जरा, सपोज अब आप ऐसे समझ लो अपने आप को, मान लो कोई चीज़ फ्लो हो रही है, कोई फ्लो है, और जो फ्लो है और वो कुछ ऐसा है, ऐसे मान लो एक नदी है, ये नदी है, ठीक है, नदी किनारे ये मिट्टी इलाका है, यहाँ मिट्टी है, यहाँ मिट्टी है। तो जब पानी बह रहा होगा तो पानी जो मिट्टी से रगड़ के बह रहा है बिल्कुल किनारे, उसकी स्पीड स्लो होगी, ठीक है। तो अगर हम यहाँ दिखाएं तो इसकी स्पीड स्लो है तो हमने इसकी जो वेक्टर क्वांटिटी है उसको छोटा दिखाया। किनारे थोड़ा दूर जो पानी है उसकी धार थोड़ा तेज़ होगी, जो और है उसकी और तेज़ होगी, जो बिल्कुल बीच में पानी बह रहा है वो सबसे तेज़ बह रहा होगा। फिर इधर का पानी भी स्लो होगा, इधर का थोड़ा तेज़ होगा, इधर का थोड़ा तेज़ होगा। तो आप देखोगे कि उसकी जो वेलोसिटी है उसका ये प्रोफाइल बन जाता है। फ्लूइड मैकेनिक्स में इस तरह ग्राम, इस तरह का डायग्राम बड़ा कॉमन सा डायग्राम है जो कि वेलोसिटी के वेरिएशन को शो करता है। अब सोचो आप यहाँ पर कि यहाँ पर आपने एक, एक कोई पैडल व्हील इसमें इस तरह से, ऐसे टेबल फैन पंखे होते हैं उस तरह से कुछ रखा है, या जस्ट एक ऐसा कुछ है, ये ऐसा कोई, कोई तैरता हुआ व्हील है, पहिया है एक। तो पहिया के इस सिरे पर जो बल लग रहा है, जो पानी बह रहा है उसके रगड़ के, और जो इधर है उसमें अंतर है, क्योंकि इधर जो लाइन जा रहा है, इधर जो पानी जा रहा है उसकी वेलोसिटी ज़्यादा है, इधर से जो पानी गुजर रहा है उसकी वेलोसिटी कम है। तो ये जो ज़्यादा तेज़ी से पानी बह रहा है ये पहिए को घुमाना शुरू कर देगा। तो अब क्या होगा, ये पहिया इस जगह पर आगे भी बढ़ता रहेगा और साथ ही साथ अपनी जगह पर रोटेट भी करता रहेगा, है ना। जैसे जैसे मान लो कि एक कुछ ऐसा है, जैसे ये पहिया है, यहाँ पर पानी इधर से भी रगड़ रहा है, जैसे इधर से पानी रगड़ रहा है तो ये घूम रहा है इस तरह से। मान लो इधर की वेलोसिटी कम है, इधर की वेलोसिटी ज़्यादा है, तो अगर जिधर वेलोसिटी ज़्यादा है उधर से ज़्यादा बल लगेगा, तो उसकी वजह से क्या होगा, ये पहिया आगे बहता भी रहेगा और इस तरह से अपनी जगह पर घूमता भी रहेगा। तो वही चीज़ है, इधर से पानी बह रहा है तो ये घूम भी रहा है अपनी जगह पर धीरे धीरे और आगे भी बहता हुआ जा रहा है। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं राइट हैंड थंब रूल से अगर इसके मोशन की डायरेक्शन ये है, उंगलियों की दिशा, तो अंगूठा जो होगा वो उस एक्सिस को शो करेगा जो कि जिसके अबाउट ये सर्कुलेशन हो रहा है। तो अगर इस तरह से मूव कर रही है ये डिस्क, तो ये, ये उंगलियां जो है इसके मोशन को दिखा रही हैं, तो अंगूठा जो है वो इसके उस वेक्टर क्वांटिटी यानी कि इस घूमने के स्वर्लिंग के एक्सिस को शो करेगा, इस घूमने के एक्सिस को शो करेगा। तो इस तरह से हम यहाँ पर डेल क्रॉस, मान लो ये क्वांटिटी v है, तो डेल क्रॉस v को हम इस डायरेक्शन से शो कर सकते हैं जो असल में उसकी curl की डायरेक्शन होगी। तो अब यहाँ पर अगर हम सोचें इन सब चीज़ों को, तो हमारे पास क्या क्या आया। अगर हमारे पास वेक्टर फील्ड है, हमारे पास स्केलर फील्ड हो सकता है। वेक्टर फील्ड जो है हमारे पास, उसको, उस वेक्टर फील्ड को अगर हम डेल के साथ ऑपरेट करें तो हमारे पास एक पॉसिबिलिटी आ सकती है divergence की। divergence मतलब उस वेक्टर फील्ड के किसी पर्टिकुलर सोर्स पॉइंट से बाहर निकलने को शो कर रहा है। अगर निगेटिव divergence होगा तो क्या होगा, जैसे निगेटिव चार्ज आप ले लेते हो तो वहाँ पर लाइनें डाइवर्ज क्या कन्वर्ज होती हैं। तो जैसे ही अगर आपका डेल डॉट ए अगर निगेटिव है, इसका मतलब है लाइनें वहाँ पे आकर के मिल रही हैं, वहाँ पे वेक्टर फील्ड कन्वर्ज हो रही है। और अगर ये प्लस है तो इसका मतलब उस पर्टिकुलर सोर्स पॉइंट से लाइनें इस तरह से बाहर की तरफ जा रही हैं। तो divergence वेक्टर फील्ड के इस बिहेवियर को शो करता है। curl क्या होता है, curl उस फील्ड के अंदर उसके रोटेशन को शो करता है कि किस तरह से उसके अंदर एक variation of the magnitude, vector के मैग्नीट्यूड के वेरिएशन की वजह से उसके अंदर एक रोटेशनल प्रॉपर्टी आ चुकी है, उस तरह के बिहेवियर को शो करता है। ग्रेड क्या होता है, ग्रेड जो होता है वो किसी स्केलर फील्ड के साथ हम जोड़ते हैं और उस स्केलर फील्ड के साथ जब आप जोड़ते हो तो आप <clears throat> उसमें एक तरह से आ, उसके वेरिएशन को शो करते हो, किस तरह से वेरी कर रहा है, किस तरह से किसी पर्टिकुलर पॉइंट पर हम एक डायरेक्शन ऑफ चेंज को शो कर सकते हैं। एक ऐसी डायरेक्शन जिस डायरेक्शन में अगर हम देखें तो उस क्वांटिटी के, जैसे हाइट है तो उसके मैक्सिमम को मिलने वाली डायरेक्शन को हम शो करते हैं। तो gradient is a kind of slope, एक तरह से वेरिएशन को, स्लोप को शो करता है किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे, और जो उसकी डायरेक्शन होती है हमेशा उस मैक्सिमम पॉइंट की तरफ होगी। जैसे हाइट है उसकी मैक्सिमम पॉइंट है, टेम्परेचर जहाँ मैक्सिमम है उस तरफ की दिशा को ये बताता है, एक वेक्टर क्वांटिटी होती है। तो इस तरह से तीन ऑपरेटर के साथ तीन तरह के फंक्शन आते हैं। अब इसके साथ इसमें कुछ इससे एडिशनल में कुछ सरफेस इंटीग्रेशन का भी रोल आ जाता है, कुछ आ, आ, क्या कह सकते हो, वॉल्यूम इंटीग्रेशन का भी रोल आ जाता है। That is a course of multivariable calculus, जो कि vector calculus का आपका हिस्सा है। अब हम जल्दी से अपने stokes theorem की तरफ आते हैं। stokes theorem, stokes theorem में ये होता है, जैसे मान लो कि कहीं पर बहुत सारा वेक्टर फील्ड है, सपोज इस तरह से कहीं कुछ बहुत सारी वेक्टर फील्ड है, मूव कर रही है, वेक्टर फील्ड है, कुछ भी हो सकती है, कोई वेक्टर फील्ड है इस तरह से, ये वेक्टर फील्ड है, और आपने इस वेक्टर फील्ड में एक पाथ बना दिया, इस तरह का पाथ बना दिया है, ओके, और इस पाथ पर आप किसी पर्टिकुलर पॉइंट पर चल रहे हैं, इस तरह से आप जा रहे हो पर्टिकुलर पॉइंट पर, इस पर आप मूव कर रहे हो। और vector calculus में जब हम किसी पाथ पर इस तरह से मूव करते हैं और उसका टोटल ओवरऑल इफेक्ट देखना चाहते हैं, जैसे यहाँ से भी वेक्टर गुजर रहा है, यहाँ से वेक्टर गुजर रहा है, यहाँ से गुजर रहा है, तो जो वेक्टर क्वांटिटी आप यहाँ से गुजर रहे हो इस जगह से इस पर्टिकुलर पॉइंट पे, तो आप इस पाथ के along F dot D L calculate कर सकते हो। मान लो इस क्वांटिटी का नाम एफ है, ये वेक्टर क्वांटिटी एफ है, तो आप F dot D L use कर सकते हो। इसे कहते हैं लाइन इंटीग्रल, लाइन इंटीग्रल। तो हम इस पाथ पर जो जब एक पाथ, एक पाथ जिससे वेक्टर फील्ड गुजर रही है और उस गुजरती हुई वेक्टर फील्ड की मौजूदगी में अगर हम इस पाथ पर उस क्वांटिटी का इंटीग्रेशन लेना चाहें कि इस रास्ते पर इस क्वांटिटी का क्या असर है या कैसे उसके असर को देख सकते हैं, तो हम इस क्वांटिटी का इस पाथ पर, इस पाथ पर कोई एलिमेंट मान लो डीएल, इसके साथ डॉट प्रोडक्ट ले लें, तो ये हमारा लाइन इंटीग्रल होगा। अब सवाल ये है कि बाउंड्री तो बहुत बड़ी है, इस पर पूरा सर्कुलेशन देखना है, तो ये एक तरह से मैक्रोस्कोपिक, मैक्रोस्कोपिक सर्कुलेशन आप देखना चाहते हो, है ना। आप यहाँ पर एक मैक्रोस्कोपिक सर्कुलेशन देखना चाहते हो कि एक बाउंड्री है, उस बाउंड्री से इस तरह से वेक्टर क्वांटिटी गुजर रही है, तो उन सारी वेक्टर क्वांटिटी जब बाउंड्री से गुजरेंगी तो बाउंड्री के साथ कोई परपेंडिकुलर होगा, कोई अस्सी डिग्री कोण बनाएगा, कोई बीस डिग्री कोण बनाएगा। चूँकि पाथ तो हमारा रैंडम है, तो इस पूरे पाथ पर इसके सर्कुलेशन क्या क्या होगा वो हमें कैलकुलेट करना है। तो ये एक मैक्रोस्कोपिक सर्कुलेशन है। मैक्रोस्कोपिक मतलब लार्ज स्केल पर, पूरे पाथ पर। तो स्टोक कहते हैं इस मैक्रोस्कोपिक सर्कुलेशन को हम माइक्रोस्कोपिक सर्कुलेशन के सम से निकाल सकते हैं। क्या कह रहे हैं, अगर आपको ये माइक्रो, मैक्रोस्कोपिक सर्कुलेशन निकालना है तो एक काम करो, क्या करोगे, इसी चीज़ को मैं थोड़ा सा अलग करके बना रहा हूँ कि आपका ये पाथ है, ये आपका पाथ है। अब आप क्या करो, इस पाथ को क्या करो, ब्रेक कर दो छोटे-छोटे हिस्सों में। इस तरह से आपने इस पाथ को छोटे-छोटे हिस्सों में ब्रेक कर दिया, इस पाथ को छोटे-छोटे हिस्से में ब्रेक कर दिया। अब बहुत सारी लाइनें गुजर रही हैं, तो जैसे यहाँ से लाइन आई, यहाँ से गुजरी, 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 इस तरह से जो वेक्टर हैं वो यहाँ से गुजर रहे हैं। अब आप क्या करें, उन लाइनों की डायरेक्शन में अंगूठा रखो तो इसके अंदर आप एक सर्कुलेशन निकाल सकते हो। इसके लिए, इसके लिए, इसके लिए सर्कुलेशन, इसके लिए सर्कुलेशन, इसके लिए सर्कुलेशन, इसके लिए सर्कुलेशन। इस तरह से आप इस पूरे पाथ में बहुत सारे, अब यहाँ बहुत सारी लाइनें गुजर रही हैं तो हर लाइन के लिए आप सर्कुलेशन निकाल सकते हो। इस तरह से सर्कुलेशन आप निकाल सकते हो। यहाँ पर सारे हम बना देते हैं एक बार, ये सारे सर्कुलेशन हैं जो इनसे गुजरती हुई वेक्टर लाइन के अबाउट आपने बना रखे हैं। ओके, इस तरह से। अब स्टोक क्या कहते हैं, अगर आपको इस बाउंड्री के अबाउट सर्कुलेशन निकालना है जो कि ये है, तो वो मैक्रो सर्कुलेशन है, जो कि इसे बाउंड्री बाउंड्री लंबी चौड़ी बाउंड्री है। तो आप क्या करो, इस पूरे एरिया को बहुत सारे छोटे-छोटे चंक में कटा हुआ मानो। इस पूरी बाउंड्री के बीच के सरफेस एरिया को आप बहुत छोटे-छोटे सेक्शन से बना हुआ मानो। हर सेक्शन कितना है, मान लो हर सेक्शन का एरिया ds है, ds is a vector quantity. और फिर आप क्या करो, फिर आप उसका डॉट प्रोडक्ट लो और हर सेक्शन का curl निकाल लो। चूंकि यहाँ से क्वांटिटी जा रही एफ, तो इस क्वांटिटी को हम ऐसे लिखेंगे डेल क्रॉस एफ, ठीक है। और फिर आपको, अब आपने इस पर्टिकुलर, इस पर्टिकुलर सेक्शन से कितना जो लाइन निकली उसका curl कितना है वो निकाल लिया, यहाँ का निकाल लिया। फिर उसके बाद आप क्या करो, इसको सम कर दो, surface integration, double integration area पे इंटीग्रेशन को शो करता है। तो यहाँ आपने क्या किया, यहाँ आपने माइक्रोस्कोपिक सर्कुलेशन, माइक्रोस्कोपिक सर्कुलेशंस को काउंट कर लिया सारा। स्टोक लॉ कहता है कि ये जो लाइन के लिए जो मैक्रोस्कोपिक सर्कुलेशन होगा वो असल में इन सारे माइक्रोस्कोपिक सर्कुलेशन के सम के बराबर होगा। तो सिंपली आपने कहा कि this shows that Del cross F dot D S. तो ये चीज़ कहना ही stokes theorem कहलाती है कि आप लार्ज स्केल पे सर्कुलेशन निकालना चाहते हो तो लार्ज स्केल पे जो सर्कुलेशन होगा वो बेसिकली, अ, छोटे-छोटे माइक्रो सर्कुलेशन के सम से कैलकुलेट किया जा सकता है। तो it is a kind of, अ, एक तरह से यूनिफिकेशन है। माइक्रो लेवल पे आप यूनिफिकेशन देख लो तो मैक्रोस्कोपिक के रिजल्ट को शो करता है। जैसे आप, अ, इसको ऐसे समझ लो ना, इस, मतलब मान लो चुनाव होने वाले हैं, तो चुनाव होने वाले हैं तो बड़े लेवल पर किसी तरह का बदलाव अगर होने वाला है तो उसका असर छोटे लेवल पर होने वाले बदलावों में दिखना शुरू हो जाएगा। क्योंकि कोई भी बड़ा इफेक्ट असल में इन सारे छोटे-छोटे इफेक्टों के क्यूमुलेटिव होता है, उसी का एक ओवरऑल वो एक, एक तरह का इम्पैक्ट होता है। तो अगर हमें आज अपना नेतृत्व पसंद नहीं है और हम, हम मन बना चुके हैं, हम जनता की बात कर रहे हैं कि हम जनता की बात कर रहे हैं कि हम मन बना चुके हैं कि हमें अपना नेतृत्व बदलना है, तो वो बदलाव छोटे-छोटे लेवल पर दिखना शुरू हो जाएगा। छोटे-छोटे लेवल पर हमें हमारा विश्वास जो खो रहा होगा उस नेतृत्व पे वो दिखना शुरू हो जाएगा। तो अगर आप उन माइक्रोस्कोपिक, अ, सर्कुलेशंस को, मा-, माइक्रोस्कोपिक ऑब्जर्वेशंस को देख लें तो आप इस बारे में आइडिया लगा ले जाते हैं, आइडिया लगा सकते हैं कि कुछ बड़े लेवल पर उसका असर क्या होने वाला है। तो ये जो हम कॉमन फॉर्म में, अ, सोसाइटल लेवल पर देखते हैं जो चीज़ों को और महसूस करते हैं, उसी चीज़ों को तो हम यहाँ पर कह रहे हैं एक तरह से कि सर्कुलेशन का ये एक जनरलाइजेशन है। तो microscopic circulation this is and the macroscopic circulation is this, and इस फॉर्मूले से दोनों रिलेट होते हैं। This is the Stokes theorem, a kind of obvious thing, a kind of obvious thing. Okay, now the next is a very interesting theorem, and the theorem is Gauss divergence theorem. And believe me, anything given by Gauss is absolutely flawless, absolutely मतलब बेहतरीन होता है। गॉस एक ऐसा नाम है, my personal favourite, the मतलब हम जब पढ़ाई करते हैं, रिसर्च करते हैं, तो उस दौरान हम कुछ ऐसी पर्सनालिटीज़ के बारे में पढ़ते हैं, <clears throat> सुनते हैं, उनको समझने की कोशिश करते हैं, जो कि सच में एक, एक तरह से, अ, आइडियल होते हैं। तो Gauss is my personal favourite. और जो मैंने देखा है, जितना मैंने पढ़ा है, जितना मैंने समझा है कि Gauss was a kind of perfect phys-, uh, physicist कह लो, मैथमेटिशियन कह लो, कुछ भी कह लो, और ये समझो लो कुछ भी, कुछ भी गॉस ने अगर कुछ भी किया है तो वो एक वंडर ही है, कहीं पर भी, चाहे वो हाइपरज्योमेट्रिकल सीरीज हो, चाहे वो गॉस थ्योरम हो, चाहे गॉस divergence थ्योरम हो, अ, गॉस का मॉडुलस अर्थमेटिक हो, गॉस की, अ, एल्जेब्रिक थ्योरी हो, गॉस की ज्योमेट्रिकल थ्योरी हो, एवरीथिंग इज मार्वलस। तो गॉस का divergence थ्योरम भी इसका मतलब है कि वो जो बेस्ट divergence थ्योरम हो सकती है, that is the Gauss divergence theorem. Whatever Gauss, जो भी गॉस ने किया है वो बेस्ट ही है, वो उसकी क्वालिटी पे तो आप कभी समझौता कर ही नहीं सकते कि गॉस ने बता दिया इसको थोड़ा ऐसे करना चाहिए। Gauss was a flawless kind of personality. तो गॉस divergence थ्योरम भी इसी तरह की थ्योरम है। वो भी ऐसा है कि अगर आप किसी पूरे वॉल्यूम पर divergence देखना चाहते हैं, जैसे यहाँ हमने कहा मैक्रो मैक्रो लेवल पे सर्कुलेशन देखना चाहते हो तो माइक्रो लेवल के सर्कुलेशंस को आप इस तरह से लिख दो, है ना, curl मतलब होता है ना सर्कुलेशन। और वैसे ही वहाँ पे ये कहते हैं कि अगर आप वॉल्यूम लेवल पर, बड़े लेवल पर divergence देखना चाहते हो तो आप हर छोटे छोटे लेवल पे जो divergence है उनको सम कर दो। तो एक तरह से stokes theorem मैक्रोस्कोपिक सर्कुलेशन और माइक्रोस्कोपिक सर्कुलेशन के बीच का रिलेशन बताते हैं, और जो गॉस divergence थ्योरम है वो माइक्रो लेवल के divergence और मैक्रो लेवल के divergence यानी सरफेस के पैचेस के divergence और पूरे वॉल्यूम के divergence के बीच में एक रिलेशन इस्टेब्लिश करते हैं। Why Gauss law is so important? क्योंकि गॉस लॉ अपने थ्योरम से आगे जा करके कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें प्रूफ करते हैं। जैसे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक केस में कंटिन्यूटी ऑफ चार्ज वो उससे हम प्रूव कर लेते हैं, फ्लूइड थ्योरी में हम कंटिन्यूटी ऑफ मास प्रूफ कर जाते हैं। अभी जो कंटिन्यूटी ऑफ चार्ज है और जो कंटिन्यूटी ऑफ मास है, ये दो ऐसी चीज़ें हैं जिनका application fluid theory, electromagnetic theory, cosmology, astrophysical fluid dynamics, fluid dynamics, different type के एस्पेक्ट्स में लोगों ने किया है। मतलब पता नहीं कहाँ कहाँ इसको किस तरह से लोगों ने यूज किया है, कंट्रोल वॉल्यूम सिस्टम में और turbine engineering, turbine designing, fluid flow, heat mass transfer. मतलब अगर थोड़ा सा मैं थोड़ा समय लेकर के सोचूं तो बहुत सारी चीज़ों को मैं गिनाता चला जाऊंगा, जिसमें से कुछ एस्ट्रोफिजिकल है, एस्ट्रोडायनेमिकल है, फ्लूइड डायनेमिकल है, मशीन के साथ में है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक है, फील्ड थ्योरी है, quantum field theory है। कहाँ कहाँ नहीं इनका यूज लोगों ने किया है और अभी भी कर रहे हैं। So uh, in future uh, I will I will get a very brief uh, discussion about the Gauss divergence theorem, and after that we will start the our main electromagnetic part कि क्या क्या कैसे कैसे उसके अंदर वेरिएशन होते हैं, कंटिन्यूटी इक्वेशन क्या होती है, डिस्प्लेसमेंट करंट कॉन्सेप्ट क्या है। इसमें बहुत कुछ है जो आप पढ़ चुके हो, ट्वेल्थ में आप पढ़ चुके हो, बट अगेन ट्वेल्थ और यहाँ पे आपको एक बहुत बड़ा शिफ्ट लेना है, आपको प्रोफाउंडनेस, मैथमेटिकल प्रोफाउंडनेस बढ़ानी, मैथमेटिकल इंसाइट आपको बढ़ानी है, and you have to learn the vector calculus for that. तो अगर कभी भी आप अपने जिस भी यूनिवर्सिटी में हो, जिस भी कॉलेज में हो आप, अगर कहीं भी आपको एक कोर्स मिले vector calculus को करने का, please take it seriously, try to Go through it, try to learn it as as जितना आपसे हो सके, अपनी क्षमता को, अधिकतम क्षमता पर उसको सीखने का प्रयास करो, क्योंकि यह कुछ ऐसे रियल स्किल हैं जो कि आपको आनी चाहिए। अगर आती हैं तो आप डेफिनेटली स्टैंड आउट कर जाते हो बाकी के लोगों से। ठीक है, तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वाले अगली किसी क्लास में, किसी क्लास का अगली क्लास में, hopefully in the next one और टू डेज, और उसमें हम लोग थोड़ा सा इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म तक पहुंच जाएंगे, गॉस divergence को बहुत ही ब्रीफली बात करके फिर आगे बढ़ जाएंगे। Okay, till then take care of yourself, keep learning, be happy, bye.